नमस्कार मेराखी और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्राखंड और अब वक्त हो चुका है उत्राखंड की एहम खबरों का तो चलिए शुरू करते हैं खबरों का सोईसिला पहुंचे डीजीपी अशोक कुमार ने इंडो नेपाल बॉडर क्षेतर का निरक्षन कर भारत नेपाल सीमा पर तैनाथ शस्त्र सीमा पल जवाहनों की चेक पोस्ट का निरक्षन किया इस दोरान कुमाउ दोरे पर पहुंचों डीजीपी ने SSB जवानों से मुलाकात की साथ ही उन्होंने बहतरीन काम कर रहे जवानों का होसला भी पढ़ाया वहीं डीजीपी ने जवानों से अंतरवाष्ट्यों सीमा पर देश की छवी को बनाये रखने और बॉर्डर पर तसकरी को लगाम लगाने की बात कहीं चुकि मैं इस एरिया से जा रहा था चंपावत से वापिस तो इसलिए हमने अपनी भारत नेपाल जो सीमा चोकी है जवानों का मुराल बहुत हाई है अच्छा लगा यहां करते हलदवानी के हीरा नगर में पेड की पूरी तरहां से इक्षति गरस्त होने पर भारी नुकसान होने की संभावना बनी हुई है इस दोरान स्थानिय यूवक की ओर से जागरुकता के तहत वन विभाग और नगर निगम को शुकायत पत्र दिया गया वहीं शुकायत करता का कहना है कि जागरुकता के चलते शुकायत की गई थी साथ ही उन्होंने अधिकारियों के जिम्मेदारियों से भागनी की बात कही जी आ मैंने इसको लेके अभी जो महा निकला दिसंबर 2020 से मैंने अपने कारवाई शुरू करी थी कि जैसा आप यह देखेंगे इस पेड़ का मतलब मेरे घर से कोई संब्द निया बस मेरे घर के बहाल लगा हुआ है मैं नहीं चाहता कि अगर गिरे किसी मेरे खर के सामने किसी को चोट लग जाए कोई कोई चोटिल हो जाए किसी का जान माल का नुप्सान हो जाए तो मैंने सबसे पहले दिसंबर माह में मैंने यसकी काहरवाई सुरू करी और मैं इस के लिए बन विभाक से इसके लिए बन विभाक से यह चाला हूई और दो तीन महा की मैं कारवाई लगातार करता रहा जैसा कि आपको पता है सरकारी काओं में थोड़ा लेट हो जातंता है लेकिन पूरी हुई जो नगन निगम ने मेरे को लेटर दिया उसमें नगन निगम उसके कह रहा है कि यह पेड़ आप कटाओ अपने खर्चे पे कटाओ अगर कोई नुकसान होता है काटने में तो उसका जिम्मधारी में होगा इससे मुझे तो यह ऐसा प्रतित हुआ कि अगर कल को म कारवई में ऐसा लगा कि मैं एक यह पूरी कारवई करके कुछ अपने आम में ठगा सके वहीं बीते दिन देहरादून के डोईवाला में अंतरराश्ट्य महिला दिवस के मौके पर बाला सुंदरी मंदिर परीसर में गोस्ठी का आयोजन किया गया इस दोरान गोस्ठी में म महिलाएं पुरुषों से हर क्षेत्र में बहुत आगे हैं वहें उन्होंने सरकार की ओर से महिलाओं की बेहतरी के लिए तमाम योजनाय संचालित करने की बात कहीं कुरातन काल से महिलाओं के शेत्र में कारे कर रहे हूं 30 साल पहले की आवाज उठना शीख गई जोरत है उन्सेशक्त महिलाओं को जो निर्बल जो हाशी पर महिना हैं उनको मुख्यदारा में लाने के लिए उनके अधिकारों के बारे में उनकी आर्टिकी के बारे में वो एकनॉमिक लिए स्ट्रॉंग हो और उनको कानून की जानकारी हो उनको शिक्षा मिले उनको जो तुम लोगों की पीड़ा है जो समस्या है उनको आगे रखते हैं और आपस में साज़ा करते हैं उसको सॉलिशन के लिए भी हम लोगों को यहां पर रिसोर्स परसन को बुलाते हैं जैसे आज हमने रेनुडी सिंग मैडम को बलाई जो समाधन एलपलाइंग की को चला र वहीं लंबे समय से होली खेलते आ रहे महेशगिरी ने बताया कि कोरोना के चलते पिछली साल होली का रंग फीका रहा जिसके चलते इस बार वहे एक महीने पहले से ही अपने दोस्तों के साथ बैट की होली खेल रहे हैं उस दोरन ताहित्य प्रेमी व्रेंद्र रतूरी ने बताया कि होली के रंगों के साथ ही होली के गीतों का भी महत्व है साथ ही उन्होंने नई पीडी तक अपनी संस्कृति को ले जानी की बात कही जैसे कि आप सब जानते हैं कि होली का पर्व एक ऐसा पर्व है जो भिठुलों को भी मिला देता है जो हमारे व्याचारीक मद्वेद होते हों यह दिन अशा होता है जब हम आपास में मिलते हैं और यह बैठ की होली जो काफी लंबे समय से हमारे पूरे उत्राखंड में मना जाती रही है और इस प्रम्प्राव को हमने आज एक बार पुन्हों आगे बढ़ाने का परियाज किया है भगवान कटकेश्वर मादेव की इस भूमी से और मैं इस माद्यम से आज अपने पुराने होलियार सौरगिया उमा संकर थबल्याल जी को भी नमन करता हूँ जो हमारे इस नगर के ख्याती प्राफ्त रंकर्मी रहे हैं जिन्होंने बहुत बेतर नंक से हुली खेली है और साथ मैं आज आप देख रहे होंगे कि यह जो जोश ख्रोश क्योंकि हम एक साल करोना काल में बहुत सिथिल रहे है श्री नगर में प्रगती शील जनमंच के तीन सुत्रिय मांगों को लेकर जनसभा का आयोजन किया गया इस दोरान जनमंच की ओर से कई बार समस्याओं पर समाधान के लिए अंदोलन ही किये गए वही प्रदर्शन का समर्थन कर रहे यूकेडी के गडवाल संयोजब मोहन काला ने बताया कि ख्षेत्र की जनता पहले से ही बढ़ती महगाई से परेशान है बावजूद उसके ख्षेत्र के लोगों पर पानी के मीटर थोपे गए है इस दोरान जनमंच के अध्यक्ष अनि और आक्रोस ज़्यादा रहता है लेकिन पॉल्टिकली यहां पे बड़ा सख्रिय है सारा इसाब किताब तो भाजबाग अंग्रेस के लोगों का एटिटूड एकदम बदल जाता है देखते ही और आक्रोस तो बरकरार है और आक्रोस बरकरार रहेगा आगे जोए है हम इस आ अधिये भी माद्यम से ज़्याए है इस परियास करेंगे और निश्ची थमकु सफलतम लिए यहां पर तमाम आक्रोस है पूरी जंता का और जो पानी की समस्या है पहले है जो पानी के बिल जो आ रहे हैं जो कि डबल डबल करीब 12.00 महीने का बिल आ रहा है उसके लिए आक् और इसी के साथ उत्राखंट स्पेशल में आज के लिए बस इतना ही आप देखते रहें न्यूस 31 उत्राखंट नमस्कार